हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel learn with Ganesh में। दोस्तों, हम कर रहे थे NCERT Saar Sangrah और इसका जो है हमने पॉलिटी का जो पार्ट है वो बिल्कुल कवर कर लिया है। इसके बाद में हमने जो स्टार्ट करा था वो आधुनिक भारत का इतिहास शुरू किया था और उसका आज मैं आज सेकंड वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो उसको जाकर आप देख लीजिएगा, लिंक जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा। दोस्तों, ये जो ये जो एपिसोड चलाया जा रहा है ये NCERT Saar Sangrah का एपिसोड है जो सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे रेलवे हो, पीसीएस हो या एनटीपीसी हो, एसएससी हो, किसी भी प्रकार के एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उन सभी एग्ज़ाम्स के लिए रिवीजन के तौर पर आप इस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को NCERT Saar Sangrah का जो है one liner वो करवाया जा रहा है। तो आप एक से डेढ़ घंटा देकर modern history जो है उसको कंप्लीट आप कर सकते हैं और अपनी तैयारी कहाँ तक की है आपने उसकी जांच आप कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आगे देखते हैं कि इस वीडियो में और क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम शुरू करते हैं इसका, और उम्मीद करता हूँ अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक ज़रूर शेयर कर रहे होंगे। तो चलिए, आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो है धार सामाजिक, धार्मिक एवं सांस्कृतिक सुधार आंदोलन, जिसे भारत में पुनर्जागरण आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। तो देखते हैं, भारतीय पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? तो राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है। नोट में दिया हुआ है, राजा राम मोहन राय को भारत में समाज सुधार आंदोलनों तथा भारतीय राष्ट्रवाद का जनक भी माना जाता है। राजा राम मोहन राय किस शिक्षा पद्धति के समर्थक थे? तो ये पाश्चात्य या अंग्रेजी शिक्षा पद्धति के समर्थक थे। राजा राम मोहन राय द्वारा कलकत्ता में ब्रह्म समाज की स्थापना किस वर्ष की गई? तो ये किया गया था अट्ठारह सौ अट्ठावन में, सॉरी अट्ठारह सौ अट्ठाईस में। नेक्स्ट अगर देखा जाए दोस्तों, ब्रह्म समाज किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ब्रह्म समाज जो है वो एक ईश्वरवाद पर आधारित है, यानी कि ये ईश्वर की एक संकल्पना पर ये आधारित है। संवाद कौमुदी जो बंगला भाषा में लिखी गई है तथा मिरात उल अखबार जो फारसी भाषा में लिखी गई है, इसके संपादक कौन थे? तो इसके जो संपादक हैं वो हैं राजा राम मोहन राय। वर्ष 1855 में एकेश्वरवादी मत के प्रचार हेतु राजा राम मोहन राय ने किस संस्था का गठन किया था? तो ये था आत्मीय सभा। दोस्तों, ये आप लोगों के रिवीजन के लिए है, तो इसलिए जस्ट मैं यहाँ पर रीड कर रहा हूँ, आप लोग अपना रिवीजन जो है वो देखते रहिएगा और इस टाइप के क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट जो है, ब्रह्म समाज के विचारों को लेकर वर्ष 1865 में केशवर केशव चंद्र सेन व देवेंद्रनाथ टैगोर के मध्य विवाद हुआ और परिणाम स्वरूप केशव चंद्र सेन मूल ब्रह्म समाज से अलग हो गए और 1886 में आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की, जिसे बाद में भारतीय ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया। नेक्स्ट है, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने प्रदान करी? तो मुगल बादशाह अकबर द्वितीय ने। राजा राम मोहन राय की समाधि कहाँ स्थित है? तो यह है ब्रिस्टल, इंग्लैंड में। वर्ष 1872 में नेटिव मैरिज अधिनियम को पारित करवाने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो केशव चंद्र सेन ने। वर्ष अठारह सौ उनतालीस में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो देवेंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। नेक्स्ट, वर्ष 1875 में आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दयानंद सरस्वती के द्वारा। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय स्वामी दयानंद सरस्वती को दिया जाता है तथा उन्होंने वेदों की ओर लौटो का नारा दिया था। दयानंद सरस्वती द्वारा सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक किस भाषा में लिखी गई? तो ये लिखा गया था संस्कृत भाषा में। स्वतंत्रता के पश्चात मौलाना आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने तथा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की। आगे देखते हैं, किस समाज सुधारक को भारत का मार्टिन लूथर किंग कहा जाता है? तो दयानंद सरस्वती को। वह व्यक्ति जिसने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना, तो कौन थे वो? स्वामी दयानंद सरस्वती। किस बंगाली नेता ने सती प्रथा का समर्थन किया था? तो ये थे राधाकांत देव। नेक्स्ट, वर्ष अठारह सौ सड़सठ में केशव चंद्र की प्रेरणा से महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये किया गया था आत्माराम पांडुरंग के द्वारा। किस एक समाज सुधारक को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है? तो महादेव गोविंद गोविंद रानाडे को। वर्ष अठारह सौ सत्तानवे में विवेकानंद द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस स्थान पर की गई थी? तो ये कलकत्ता में। स्वामी विवेकानंद ने विश्व धर्म धर्म संसद यानी शिकागो में जो सम्मेलन हुआ था उसमें कब भाग लिया था? तो ये लिया था अठारह सौ तिरानवे में।
सिस्टर निवेदिता कौन थी? तो जो सिस्टर निवेदिता निवेदिता थी वो विवेकानंद की शिष्या थी। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के श्रेष्ठतम प्रतिनिधि स्वामी विवेकानंद थे। नेक्स्ट है, न्यूयॉर्क में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? वर्ष 1875 में। भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ स्थापित किया गया? तो अडियार, मद्रास में। भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी को किसके प्रयासों से सफलता मिली? तो एनी बेसेंट के प्रयासों से। यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो हेनरी विलियम डे डेरोजियो। विधवा पुनर्विवाह को कानूनी रूप से वैध करवाने में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर की। वर्ष अठारह सौ इक्यावन में नौरोजी फरदोनजी, दादा भाई नौरोजी, एस एन बंगाली, आर के कामा के सहयोग से रहनुमाई मजदयान्या सभा गठित की गई तथा सभा के संदेश को पारसी समाज तक पहुंचाने के उद्देश्य से पत्रिका रास्ता गोफ्तार नामक पत्रिका प्रारंभ की गई थी। दलित समाजों के कल्याण के लिए ज्योतिबा फुले ने वर्ष 1873 में किस संस्था की स्थापना की? तो सत्यशोधक समाज की। नेक्स्ट है, ब्राह्मणों की सर्वोच्चता को चुनौती देने के लिए आत्मसम्मान आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया? तो ये स्वामी रामास्वामी नायकर, जिसे पेरियार के नाम से भी जाना जाता है। राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? तो ये थे शिवदयाल साहब। गुलामगिरी पुस्तक के लेखक कौन थे? Jyotiba Phule. Servants of India society की स्थापना किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने। नेक्स्ट देखें तो दोस्तों यहाँ पर दे रखा है हिंदू धार्मिक सामाजिक आंदोलन, कौन-कौन से आंदोलन थे, उनका मुख्य उद्देश्य क्या था और उस आंदोलन से संबंधित संस्था कौन सी थी और उसके संस्थापक कौन से थे, इन सब के बारे में दिया हुआ है। तो यहाँ पर संस्था का नाम है, संस्थापक दिया हुआ है, स्थापना वर्ष है, स्थल कहाँ पर उसको स्थापित किया गया और प्रमुख उद्देश्य क्या था। तो अगर हम बात करें आत्मीय सभा की, तो आत्मीय सभा की स्थापना 1815 में राजा राम मोहन राय द्वारा किया गया और इसकी स्थापना कलकत्ता में की गई और इसका उद्देश्य था हिंदू धर्म की बुराइयों पर आक्रमण व एकेश्वरवाद का प्रचार प्रसार करना।
नेक्स्ट जो आया ब्रह्म समाज। ब्रह्म समाज की स्थापना भी राजा राम मोहन राय द्वारा किया गया और इसकी स्थापना 1828 में की गई। इसकी भी स्थापना कलकत्ता में किया गया और इसका उद्देश्य था एकेश्वरवाद का प्रसार करना। इसका पहले नाम जो था वो ब्रह्म सभा था, बाद में इसका नाम बदलकर ब्रह्म समाज रख दिया गया। नेक्स्ट है धर्म सभा। धर्म सभा की स्थापना राधाकांत देव द्वारा अठारह सौ उनतीस में किया गया और ये भी कलकत्ता में स्थापित हुआ। इसकी स्थापना ब्रह्म सभा समाज के विरोध में हुई तथा इसका उद्देश्य हिंदू धर्म की रक्षा करना था। जो धर्म सभा था इसकी स्थापना ब्रह्म समाज के विरोध में किया गया और इसका उद्देश्य हिंदू धर्म की रक्षा करना था। तत्वबोधिनी सभा, इसके जो संस्थापक थे देवेंद्रनाथ टैगोर, अठारह सौ उनतालीस में इसकी स्थापना कलकत्ता में किया गया और इसका जो मुख्य उद्देश्य था राजा राम मोहन राय के विचारों का प्रचार करना। नेक्स्ट था परमहंस मंडली, दादोबा पांडुरंग द्वारा इसकी स्थापना की गई। अठारह सौ उनचास में यह स्थापित हुआ और बम्बई में यह स्थापित किया गया था। इसका उद्देश्य था जाति प्रथा के बंधनों को समाप्त करना। भारतीय ब्रह्म समाज केशव चंद्र सेन द्वारा अठारह सौ छियासठ ईस्वी में कलकत्ता में इसकी स्थापना की गई और इसका जो उद्देश्य था ब्रह्म समाज से अलग होकर केशव चंद्र सेन ने नई संस्था स्थापित की। इस विभाजन के बाद मूल समाज को आदि ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया। प्रार्थना सभा, इसकी स्थापना आत्माराम पांडुरंग द्वारा अठारह सौ सड़सठ में बम्बई में की गई और इसका जो मुख्य उद्देश्य था हिंदू धर्म के विचारों तथा प्रचलित मान्यताओं में सुधार करना। नेक्स्ट आर्य समाज। आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती द्वारा 1875 में बम्बई में किया गया और इसका जो मुख्य उद्देश्य था हिंदू धर्म में सुधार तथा हिंदुओं का धर्म परिवर्तन करने से रोकना। नेक्स्ट है theosophical society, madam H P Blavatsky व हेनरी ऑलकॉट द्वारा इसकी स्थापना 1875 में न्यूयॉर्क में किया गया और इसका जो मुख्य उद्देश्य था प्राचीन हिंदू धर्म एवं दर्शन का प्रचार तथा विश्व बंधुत्व की भावना का विकास करना। नेक्स्ट है साधारण ब्रह्म सभा। साधारण ब्रह्म समाज, इसकी स्थापना शिवनाथ शास्त्री और आनंद मोहन बोस द्वारा 1878 में कलकत्ता में किया गया और इसका जो मुख्य उद्देश्य था ब्रह्म समाज में द्वितीय विभाजन हुआ ये और समाज की व्यवस्था तथा समाज सुधार के प्रश्न पर केशव चंद्र सेन के युवा अनुयायियों के एक वर्ग ने उन्हें छोड़ दिया और एक नए साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना की गई। Indian National Social Conference, तो इसकी जो स्थापना है एम जी रानाडे द्वारा अठारह सौ सत्तासी में बम्बई में की गई। भारतीय समाज में प्रचलित बुराइयों को दूर करके सोशल कॉन्फ्रेंस करना तथा महिला कल्याण करना इसका मुख्य उद्देश्य था। राधा कृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद द्वारा अठारह में बेलूर में इसकी स्थापना की गई और इसका उद्देश्य था मानवतावादी एवं सामाजिक कार्य करना। भारत सेवक समाज गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा 1905 में इसकी स्थापना बम्बई में की गई और इसका जो मुख्य उद्देश्य था मातृभूमि की सेवा के लिए भारतीयों को विभिन्न क्षेत्रों में शिक्षित करना। नेक्स्ट जो था पूना सेवा सदन, इसकी जो स्थापना की गई रमाबाई रानाडे द्वारा 1909 में पूना में इसको स्थापित किया गया और इसका जो मुख्य उद्देश्य था महिला कल्याण को बढ़ावा देना व उनका उत्थान करना। सोशल सर्विस लीग, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट संस्था थी। एन एम जोशी द्वारा 1911 में बम्बई में इसको स्थापित किया गया और इसका जो मुख्य उद्देश्य था सामान्य नागरिकों के लिए जीवन में बेहतर कार्य करने का अवसर प्रदान करना। वीमेंस इंडिया, इसकी स्थापना 1923 में मद्रास में किया गया और यह संस्था भारतीय महिला महिलाओं के कल्याण हेतु गठित की गई थी। लास्ट, रहनुमाई मजदाय मजदाय सनान, रहनुमाई मज मजदयासनान और इसकी जो स्थापना की गई दादा भाई नौरोजी द्वारा, फरदून जी एच एस बंगाली द्वारा अठारह सौ इक्यावन में बम्बई में इसकी स्थापना की गई और इसका जो मुख्य उद्देश्य था पारसी या जरथुष्ट्र धर्म सुधार तथा सभी पारसी महिलाओं में आधुनिक चेतना का प्रसार करना। महाराजा खेतड़ी के सुझाव पर नरेंद्र नाथ दत्त का नाम परिवर्तित कर स्वामी विवेकानंद रख दिया गया था। नेक्स्ट देखें तो नेक्स्ट है सिख धर्म में सुधार के लिए नामधारी आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया? तो गुरु राम सिंह कूका द्वारा। महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी की संज्ञा प्रदान की गई है? तो गोपाल हरि देशमुख को। वर्ष 1910 इलाहाबाद में भारत स्त्री महामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सरला देवी चौधरानी द्वारा। महिलाओं के उत्थान के लिए आर्य महिला समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये पंडित रमाबाई सरस्वती द्वारा। हाली पद्धति किससे संबंधित है? बंधुआ मजदूरी से। बहुजन समाज के संस्थापक कौन थे? तो ये थे मुकुंदराव पाटिल।
पश्चिम भारत के प्रमुख समाज सुधारक डी के कर्वे ने किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया? तो महिला शिक्षा एवं विधवा पुनर्विवाह के क्षेत्र में। भारत में मुस्लिम सुधार आंदोलन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है सर सैयद अहमद खां को। तहजीब उल अखलाक, सभ्यता और नैतिक नामक पत्रिका के संपादक कौन थे? तो सर सैयद अहमद खां। नोट में दिया हुआ सर सैयद अहमद खां तथा बनारस के राजा शिव प्रसाद सिंह, सितारे हिंद के नाम से जिसे जाना जाता है, ने कांग्रेस की स्थापना के विरोध में यूनाइटेड इंडियन पैट्रियोटिक एसोसिएशन की स्थापना की थी। आगे अगर देखें तो भारत में मुस्लिम सुधार आंदोलन के बारे में दिया हुआ है, यहाँ पर आंदोलन है, संस्थापक, स्थल और इसकी विशेषताओं का वर्णन किया गया है। तो आंदोलन जो है अलीगढ़ आंदोलन, इसके संस्थापक थे सर सैयद अहमद खां। इसका जो स्थाप स्थान था, इसकी स्थापना हुई थी अलीगढ़ में, यानी जो अलीगढ़ आंदोलन है वो कहाँ चलाया गया? अलीगढ़ में चलाया गया। और इसकी विशेषताएं क्या थी? यह अंग्रेजी शिक्षा एवं ब्रिटिश सरकार के पक्ष में सबसे प्रभावी आंदोलन था। वर्ष 1875 में अहमद खां ने अलीगढ़ में मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल स्कूल की स्थापना की थी। अहमदिया आंदोलन ये मिर्ज़ा गुलाम अहमद द्वारा पंजाब में चलाया गया। यह उदारवादी सिद्धांत पर आधारित आंदोलन था। इसमें जहर का विरोध किया गया। देवबंद आंदोलन मोहम्मद कासिम ननौतवी और रशीद अहमद गंगोगी गंगोही द्वारा यह आंदोलन चलाया गया और देव देवबंद, सहारनपुर, उत्तर प्रदेश में यह आंदोलन चला। इसका जो मुख्य उद्देश्य था कुरान की शिक्षाओं का प्रसार करना तथा अंग्रेजी शिक्षा का विरोध करना, अंग्रेजों का विरोध करना। बहाबी आंदोलन, बहाबी आंदोलन जो है ये सैयद अहमद खां और राय बरलवी के नेतृत्व में पटना में चला और यह मुख्यतः सांप्रदायिक मुस्लिम सुधारवादी आंदोलन था। नेक्स्ट अगर देखा जाए, अंग्रेजों द्वारा निर्मित सामाजिक सुधार के कानून व अधिनियम। दोस्तों समय समय पर अंग्रेजों द्वारा जो है बहुत सारे कानून लाया गया और भारतीय समाज में हस्तक्षेप करने का प्रयास किया गया, या यूँ कहें कि भारतीय समाज में व्याप्त कुरीतियों को समाप्त करने का प्रयास अंग्रेजों द्वारा किया गया था। तो यहाँ पर जो है कानून दिया हुआ है, यहाँ पर जो जनरल गवर्नर जनरल जो संबंधित थे वो, और यहाँ पर वर्ष और उसकी विशेषताओं के बारे में दिया हुआ है। यहाँ पर था कौन सा कानून? नवजात कन्या हत्या कानून, जोर शोर के शासनकाल में हुआ और सत्रह सौ पचानवे में ये कानून लाया गया। इस कानून के द्वारा कन्याओं की हत्या पर रोक लगाई गई।
बाल हत्या निरोधक कानून लॉर्ड वेलेजली के शासनकाल में आया और 1804 में इस कानून को लाया गया। इस कानून के द्वारा नवजात शिशुओं को मारने पर रोक लगाई गई। सती प्रथा निषेध कानून ये विलियम बेंटिंक के काल में आया। अठारह में राजा राम मोहन राय के सहयोग से सती प्रथा निषेध कानून जो है वो लाया गया। इसके द्वारा सती प्रथा पर कानूनी रोक लगाया गया और इसे हत्या माना गया। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लॉर्ड डलहौजी द्वारा लाया गया 1856 में। इस अधिनियम द्वारा विधवा विवाह को कानूनी मान्यता दी गई। सम्मत आयु अधिनियम लैंसडाउन द्वारा लाया गया अठारह सौ इक्यानवे में और 12 वर्ष से कम आयु के बालकों के विवाह पर रोक लगाई गई। इसके अलावा शारदा एक्ट लॉर्ड इरविन द्वारा लाया गया 1919 में। इस एक्ट के द्वारा बालकों तथा बालिकाओं के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः 18 तथा 14 वर्ष निश्चित की गई थी। तो शारदा एक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है हिंदू महिला संपत्ति अधिनियम लॉर्ड ऑकलैंड के नेतृत्व में आया 1937 में। इसमें हिंदू महिलाओं को संपत्ति का अधिकार प्रदान किया गया। दास प्रथा प्रतिबंध लॉर्ड एलेनबरो के द्वारा 1943 में लाया गया। 1833 के चार्टर अधिनियम द्वारा दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इलाहाबाद अधिवेशन जो 1888 में जॉर्ज यूले के को अध्यक्ष के रूप में इसमें चुना गया था। हमारा जो अगला टॉपिक है प्रमुख राजनीतिक संस्थाएँ। तो दोस्तों भारत में जो है, जब भारत में स्वतंत्रता संग्राम का दौर चल रहा था या उससे पहले भी, तो बहुत सारे राजनीतिक संस्थाओं का गठन किया गया और कौन-कौन सी संस्थाएँ किस-किस के द्वारा गठित की गई, ये एग्ज़ाम में अक्सर जो है पूछा जाता है। तो इसको आप ज़रा ध्यान से देखिएगा। द्वारकानाथ टैगोर द्वारा वर्ष 1838 में स्थापित भारत की प्रथम राजनीतिक संस्था कौन सी थी? तो लैंड होल्डर्स सोसाइटी। वर्ष अठारह सौ सड़सठ में इंग्लैंड में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन नामक एक संगठन की स्थापना किसने की थी? तो दादा भाई नौरोजी ने। भारत संघ के संस्थापक कौन थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सुरेंद्रनाथ बनर्जी प्रथम भारतीय हैं जिन्हें ब्रिटिश सरकार द्वारा इंडियन सिविल सर्विसेज सर्विसेज से बर्खास्त किया गया था। राजनैतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्था किसे माना जाता है? इंडियन एसोसिएशन को। 25 सितंबर 1875 को इंडियन लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये किया गया था शिशिर कुमार घोष के द्वारा।
सिविल सर्विसेज आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा। आनंद मोहन बोस द्वारा इंडिया सोसाइटी की स्थापना कहाँ की गई थी? तो लंदन में। नेक्स्ट देखते हैं, कांग्रेस की स्थापना से पूर्व राजनीतिक संस्थाएं कौन-कौन सी संस्थाएं जो थी वो कांग्रेस की स्थापना से पहले स्थापित की गई थी। यहाँ पर संस्था का नाम दिया हुआ है, संस्थापक है, स्थापना वर्ष और इनका मुख्यालय कहाँ पर था इसके बारे में है। तो सबसे पहले जो संस्था थी लैंड होल्डर्स सोसाइटी, संस्थापक जो थे द्वारकानाथ टैगोर थे। 1838 में इसकी स्थापना की गई थी और कलकत्ता जो है इसका मुख्यालय था। British India Society William Adams द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। अठारह सौ उनतालीस में ये स्थापित हुआ और कलकत्ता को इसका मुख्यालय बनाया गया। Bengal British India Society George Thomson द्वारा इसकी स्थापना 1843 में की गई और कलकत्ता को इसका मुख्यालय बनाया गया। British Indian Association Devendra Nath Tagore व राधाकांत देव द्वारा अठारह सौ इक्यावन में इसकी स्थापना की गई और कलकत्ता को इसका मुख्यालय बनाया गया। बॉम्बे एसोसिएशन दादा भाई नौरोजी इसके संस्थापक थे। अठारह सौ बावन में इसकी स्थापना हुई और बम्बई को इसका मुख्यालय बनाया गया था। मद्रास नेटिव एसोसिएशन गुजलू नरसू चेट्टी के द्वारा अठारह सौ बावन में इसकी स्थापना, मद्रास को इसका मुख्यालय बनाया गया था। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन इसकी स्थापना दादा भाई नौरोजी द्वारा अठारह सौ छियासठ में किया गया और इसका मुख्यालय लंदन में स्थित था। पूना सार्वजनिक सभा Ganesh वासुदेव जोशी द्वारा व एम जी रानाडे द्वारा इसकी स्थापना की गई 1870 में और पूना को इसका मुख्यालय बनाया गया था। इंडिया सोसाइटी आनंद मोहन बोस द्वारा अठारह सौ बहत्तर में स्थापित किया गया और लंदन को इसका मुख्यालय बनाया गया। इंडियन एसोसिएशन इसकी स्थापना आनंद मोहन बोस व सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा 1876 में और कलकत्ता में इसका मुख्यालय स्थापित किया गया था। Native press association Surendranath Banerjee द्वारा 1877 में स्थापित किया गया, दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है मद्रास महाजन सभा पी आनंद चार्लू व वीर राधा राघवाचारी अठारह सौ चौरासी में इसकी स्थापना, मद्रास में इसका मुख्यालय स्थापित किया गया। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बदरुद्दीन तैयब व फिरोज शाह मेहता द्वारा इसकी स्थापना अठारह सौ पिचासी में की गई और बम्बई में इसका मुख्यालय स्थापित किया गया था। अंबेडकर ने अपनी पुस्तक वोटिंग फॉर अ वीज़ा में जातिगत भेदभाव के शिकार होने की घटना का वर्णन किया था।
नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, और यहाँ से जो है इंडियन कांग्रेस की शुरुआत होती है। देखते हैं दोस्तों, वीडियो को शेयर करते रहिएगा। मेरा जो छोटा सा प्रयास है अधिक से अधिक दोस्तों के पास इस वीडियो को पहुंचाना, मेरे इस प्रयास में आप लोग मेरा साथ ज़रूर देंगे और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। वर्ष अठारह सौ पिचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ए ओ ह्यूम के द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब आयोजित किया गया? 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे डब्ल्यू सी बनर्जी, यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन पुणे में आयोजित किया जाना था, लेकिन उस समय पुणे में बीमारी प्लेग फैल गया। जो प्लेग बीमारी थी वो फैल जाने के कारण जो कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ वो बम्बई में आयोजित किया गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो दादा भाई नौरोजी ने। स्वराज को राष्ट्रीय मांग के रूप में सर्वप्रथम किसने रखा? तो दादा भाई नौरोजी ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। कांग्रेस की को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व बताते हुए उसका मजाक किसने उड़ाया था? तो लॉर्ड डफरिन ने। प्रारंभ में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नाम भारतीय राष्ट्रीय संघ रखा गया। बाद में दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर इसका नाम परिवर्तित कर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रार्थना, याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप किसने लगाया था? तो ये बाल गंगाधर तिलक ने। लाल बाल और पाल त्रिगुट का कौन सा नेता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बना? तो ये बने थे लाला लाजपत राय। बाल गंगाधर तिलक को कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं चुना गया। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने अभिव्यक्त किया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूँगा? तो ये किया था लखनऊ अधिवेशन 1916 में। यदि मैं यदि हम मेंढक की तरह वर्ष में केवल एक बार टर्राएंगे तो भारतीयों को कोई सफलता नहीं मिलेगी। ये किसका कथन है? तो ये है बाल गंगाधर तिलक का।
नेक्स्ट है, यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंधित कुछ प्रमुख तथ्य दिए हुए हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे वो डब्ल्यू सी बनर्जी को बनाया गया था। प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष जो थे वो बदरुद्दीन तैयब जी थे। प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे और प्रथम महिला अध्यक्ष की अगर बात करी जाए तो वो थी एनी बेसेंट। लेकिन जब बात आती है प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष तो वो थी हमारी सरोजनी नायडू। अगर प्रथम महिला अध्यक्ष तो एनी बेसेंट और महिला भारतीय तो वो सरोजनी नायडू। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था, ना ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था। यह किसने कहा था? सर सैयद अहमद खान ने। यह किसने कहा था कि कांग्रेस पतन की ओर लड़खड़ा रही है और मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना है। किसने कहा था? तो ये लॉर्ड कर्जन का ये कथन था। सुरेंद्रनाथ बनर्जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं थे। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्ष 1924 के अधिवेशन में महात्मा गांधी द्वारा मात्र एक बार अध्यक्षता की गई। यह अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था बेलगांव, कर्नाटक में 1924 में। वर्ष 1938 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन के दौरान सुभाष चंद्र बोस द्वारा अध्यक्ष पद से इस्तीफा के बाद किसे अध्यक्ष चुना गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। कांग्रेस की स्थापना के संदर्भ में सेफ्टी वॉल्व का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो लाला लाजपत राय के द्वारा। महात्मा गांधी ने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता के पश्चात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए। आगे देखते हैं, स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे आचार्य जे बी कृपलानी। किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के मध्य समझौता हुआ? तो ये लखनऊ अधिवेशन में। लगातार छह वर्ष तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कुछ प्रमुख वार्षिक अधिवेशन दिए हुआ है और उसकी कुछ प्रमुख घटनाओं के बारे में दे रखा है जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। तो चलिए हम इसको देखते हैं एक एक करके।
यहाँ पर दे रखा है वर्ष, यहाँ पर स्थल जहाँ पर ये ये जो राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ वो स्थल, अध्यक्ष कौन चुना गया और उसकी प्रमुख घटना क्या थी उसके बारे में है। तो वर्ष अठारह पचासी पहला अधिवेशन कहाँ पर हुआ? बम्बई में। और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी या फिर हम कह सकते हैं व्योमेश चंद्र बनर्जी। ये कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन बम्बई के ग्वालिया टैंक गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुआ था। प्रारंभ में इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय संघ था, किंतु दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर इसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया। इस अधिवेशन में कुल बहत्तर प्रतिनिधि शामिल हुए थे। नेक्स्ट जो अधिवेशन था, दूसरा अधिवेशन अठारह सौ छियासी में कलकत्ता अधिवेशन, दादा भाई नौरोजी को इसका अध्यक्ष बनाया गया और प्रथम पारसी अध्यक्ष बने थे। इसकी जो विशेषता रही, नेशनल एसोसिएशन कांग्रेस का राष्ट्रीय कांग्रेस में विलय हो गया। तत्कालीन वायसराय डफरिन ने सभी सदस्यों को गार्डन पार्टी पर आमंत्रित किया था। तीसरा जो अधिवेशन था मद्रास में हुआ अठारह सौ सत्तासी में और बदरुद्दीन तैयब जी जो मुस्लिम अध्यक्ष थे उनको अध्यक्ष बनाया गया। सर्वप्रथम तमिल भाषा में भाषण दिया गया तथा शास्त्र अधिनियम में संशोधन किया गया। इसके बाद में जो जो चौथा अधिवेशन होता है अठारह सौ अट्ठासी का इलाहाबाद में होता है और जॉर्ज यूले जो प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे उसको चुना गया। और इसकी जो विशेषता थी, जॉर्ज यूले प्रथम यूरोपियन निर्वाचित अध्यक्ष बने। इलाहाबाद के गवर्नर ऑकलैंड के विरोध के बावजूद सम्मेलन संपन्न हुआ। इस अधिवेशन में पहली बार लाला लाजपत राय ने हिंदी भाषा में भाषण दिया था। अगला है कलकत्ता अधिवेशन जो 1890 में हुआ था। इसमें जो अध्यक्ष बनाया गया फिरोज शाह मेहता को बनाया गया। कलकत्ता विश्वविद्यालय की पहली महिला स्नातक कादिम्बिनी कान कदम्बिनी गांगुली ने कांग्रेस अधिवेशन को संबोधित किया था। अठारह सौ छियानवे कलकत्ता अधिवेशन, रहमतुल्लाह एम सयानी जो है ये इसके अध्यक्ष बने इस कलकत्ता अधिवेशन में। और इस अधिवेशन में उन्नीस अठारह सौ छियानवे का जो अधिवेशन था इसमें पहली बार वंदे मातरम को गाया गया था। 1911 का जो कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन था उसमें जनगण मन को पहली बार गाया गया था। आगे देखेंगे उसको।
वर्ष 1905 में बनारस अधिवेशन, जिसमें गोपाल कृष्ण गोखले को अध्यक्ष बनाया गया, बंगाल विभाजन की आलोचना की गई, स्वदेशी व बहिष्कार का समर्थन किया गया था। 1906 कलकत्ता अधिवेशन कलकत्ता में संपन्न हुआ और दादा भाई नौरोजी जो है इसके अध्यक्ष चुने गए। दादा भाई नौरोजी ने स्वराज शब्द का प्रयोग कांग्रेस के मंच पर प्रथम बार किया था। तो सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग किस अधिवेशन में हुआ? तो 1906 में कलकत्ता अधिवेशन में। किसके द्वारा? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। 1907 सूरत अधिवेशन, रास बिहारी बोस ने इसकी अध्यक्षता की और कांग्रेस का प्रथम विभाजन यहाँ पर देखने को मिला, जिसमें कांग्रेस नरम दल और गरम दल में विभाजित हो गया। 1911 का कलकत्ता अधिवेशन, बिशन नारायण धर जो थे इसके अध्यक्ष थे और पहली बार जनगण मन गाया गया, सरकार की कठोर नीतियों का विरोध भी किया गया था। तो पहली बार वंदे मातरम कब गाया गया? तो अट्ठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में। पहली बार राष्ट्रीय गान कब गाया गया? तो ये गाया गया 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में। ठीक है, इसके अलावा जो मुख्य इम्पोर्टेंट है एक और, वो कि प्रथम कांग्रेस विभाजन कब हुआ? तो वो हुआ 1907 में सूरत अधिवेशन में। नेक्स्ट 1916 लखनऊ, अंबिका चरण मजुमदार जो हैं इसके अध्यक्ष थे और इस अधिवेशन में नरम दल और गरम दल दोनों का एकीकरण हो गया। कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हुआ। तिलक ने नारा दिया, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। तो 1916 का जो लखनऊ अधिवेशन था इसमें बहुत सारी घटनाएँ घटित हुई थी, इसीलिए ये जो अधिवेशन है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है एग्ज़ाम की दृष्टि से। यहाँ से कई बार क्वेश्चंस अध्यक्ष के ऊपर भी पूछा जाता है कि 1916 का जो अधिवेशन हुआ उसके अध्यक्ष कौन थे, तो आप ध्यान रखिएगा अंबिका चरण मजुमदार। नेक्स्ट है 1917 का अधिवेशन, कलकत्ता अधिवेशन, प्रथम महिला अध्यक्ष चुनी गई एनी बेसेंट। सर्वप्रथम तिरंगे झंडे को कांग्रेस ने अपनाया था, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। 1920 नागर नागपुर अधिवेशन, सी विजय राघवाचारी जो है इसके अध्यक्ष थे। असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम को अनुमोदन दिया गया। 1924 इम्पोर्टेंट है, बेलगांव, यहाँ पर महात्मा गांधी ने प्रथम बार अध्यक्षता की और मात्र कांग्रेस के एक अधिवेशन में अध्यक्षता की। एकमात्र कांग्रेस अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की, इस वजह से ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट अगर देखें तो 1925 का मद्रास अधिवेशन, इसके जो अध्यक्ष थे एस ए अंसारी और इसके जो महत्वपूर्ण विशेषता थी पूर्ण स्वाधीनता की मांग की गई, साइमन कमीशन का बहिष्कार का प्रस्ताव जो है इसमें पारित किया गया। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस लाहौर अधिवेशन, जवाहरलाल नेहरू जो है इसके अध्यक्ष थे और इसी में पूर्ण स्वराज की मांग की गई। इसी वजह से प्रतिवर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निर्णय भी इसी लाहौर अधिवेशन में लिया गया था। 1931 कराची अधिवेशन, वल्लभ भाई पटेल जो है इसके अध्यक्ष बने। मूल अधिकार का प्रस्ताव इसमें पारित किया गया और गांधी इरविन समझौते को अनुमोदन मिला। तो इम्पोर्टेंट है 1931 का। 1936 लखनऊ अधिवेशन, जवाहरलाल नेहरू जो है इसके अध्यक्ष बने। जवाहरलाल नेहरू ने समाजवाद को भारत की समस्याओं को हल करने की कुंजी बताया था। 1937 फैजपुर आंदोलन, सॉरी फैजपुर अधिवेशन, जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष। प्रथम अधिवेशन जो गांव में संपन्न हुआ था। 1938 <clears throat> Haripura अधिवेशन, सुभाष चंद्र बोस जो है इसके अध्यक्ष बने। राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू बने। सुभाष चंद्र बोस द्वारा हिंदी भाषा में के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की गई। 1940 रामगढ़, ये सम्मेलन जो हुआ कहाँ पर हुआ? रामगढ़ में। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो थे वो इसके अध्यक्ष बनाए गए। मौलाना आज़ाद लगातार छः वर्षों तक कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर बने रहे और सबसे ज़्यादा लंबे टाइम पर लगातार अध्यक्ष बनने का जो श्रेय है वो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को ही जाता है। 1946 मेरठ का अधिवेशन, इसके जो अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी, आज़ादी के समय यही अध्यक्ष थे। और बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन अठारह की स्थापना बदरुद्दीन तैयब, फिरोज शाह मेहता तथा के टी तेलंग के सहयोग से किया गया था। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है भारत में क्रांतिकारी आंदोलन। दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहिएगा और अभी तक अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं आगे। मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया? तो ये किया गया वर्ष 1908 में। अनुशीलन समिति का का संस्थापक कौन था? तो पी मिश्रा, यानी कि प्रथमनाथ मिश्रा। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अरविंद घोष ने। गोरखपुर जेल में किस क्रांतिकारी को फांसी दी गई थी? तो राम प्रसाद बिस्मिल को।
लाहौर षड्यंत्र केस के लिए भगत सिंह, राजगुरु तथा सुखदेव को 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी। नेक्स्ट है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसकी स्थापना जो है 1924 में कानपुर में की गई थी। ब्रिटिश सरकार ने काकोरी कांड में किसको फांसी पर चढ़ा दिया? तो ये राम बिला राम प्रसाद बिस्मिल को। काकोरी षड्यंत्र किस वर्ष हुआ था? 1925 में। वर्ष 1928 में चंद्रशेखर आज़ाद द्वारा हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कहाँ पर की गई थी? तो ये किया गया था दिल्ली में। मित्र मेला संघ की स्थापना किसने की थी? तो बी डी सावरकर ने। लखनऊ समझौता जो 1916 में हुआ था, इसका विरोध किसने किया था? मदन मोहन मालवीय ने। वह महिला क्रांतिकारी जिसने दीक्षांत समारोह में अपनी उपाधि ग्रहण करते समय अंग्रेज गवर्नर पर गोली चलाई थी, उसका नाम क्या था? तो वो थी बीना दास। चटगांव शस्त्रागार पर धावा किसने आयोजित की थी? सूर्य सेन ने। अशफाक उल्ला खां भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के लिए फांसी पर चढ़ने वाले प्रथम रिकॉर्डेड मुस्लिम थे। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान सबसे कम आयु में शहीद होने वाले क्रांतिकारी कौन थे? तो वो थे खुदीराम बोस। जिया तरंग आंदोलन को रानी गाइदिन्ल्यू ने आरंभ किया था तथा उन्होंने ब्रिटिश राज के विरुद्ध नागाओं को संगठित किया। आगे देखते हैं, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने। बॉक्स में दिया हुआ है, बर्रा डकैती के क्रांतिकारियों का पहला महत्वपूर्ण साहसिक कार्य पूर्वी बंगाल में हुआ था। क्रांतिकारियों के एक गुप्त संगठन अभिनव भारत का गठन किसने किया था? तो बी डी सावरकर ने। अलीपुर षड्यंत्र मामले में अरविंद घोष का बचाव किसने किया? चितरंजन दास ने। युगांतर पार्टी का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? जतीन्द्र नाथ मुखर्जी ने के द्वारा। बंगाल में बारिंद्र कुमार घोष ने क्रियाकलापों ने अनुशीलन समिति नामक एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन को जन्म दिया था। जतिन दास किस आरोप में बंदी बनाए गए थे? तो ये लाहौर षड्यंत्र में।
नेक्स्ट है, जेल में भूख के कारण सबसे पहले किस स्वतंत्रता सेनानी की मृत्यु हुई थी? तो वो हुआ था जतिन दास की। यहाँ पर प्रमुख भारतीय क्रांतिकारी संगठन दिए हुए हैं और इनकी स्थापना कब हुई थी इसके बारे में दिया हुआ है। तो अगर हम बात करें सबसे पहले तो यहाँ पर संगठन है, स्थापना वर्ष है और इसके संस्थापक का नाम दिया हुआ है। मित्र मेला, इसकी स्थापना बी डी सावरकर और Ganesh सावरकर द्वारा 1903 में किया गया था। भारत माता सोसाइटी, इसकी स्थापना अजीत सिंह और अम्मा प्रसाद द्वारा 1904 में किया गया था। ढाका अनुशीलन समिति 1904 में इसकी स्थापना पी मित्रा व पुलिन दास द्वारा किया गया था। अभिनव भारत समाज 1904 में स्थापना बी डी सावरकर द्वारा किया गया था। अनुशीलन समिति की स्थापना 1907 में बरिंद्र कुमार घोष, जतीन्द्र नाथ बनर्जी, प्रबोध मित्र, पुलिन दास और सतीश चंद्र बोस द्वारा किया गया था। युगांतर, अंजा अंजुमाने मोहिबनी वतन और इसकी जो स्थापना है वो 1907 में वी के घोष द्वारा, भूपेंद्र नाथ दत्त द्वारा और सरदार अजीत सिंह के द्वारा किया गया था। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, इसकी स्थापना 1924 में सचिन सचिंद्र नाथ सान्याल, राम प्रसाद बिस्मिल और योगेश चंद्र चटर्जी द्वारा किया गया था। नौजवान सभा की स्थापना 1926 में भगत सिंह द्वारा और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन पार्टी की स्थापना हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन पार्टी की स्थापना चंद्रशेखर आज़ाद द्वारा 1928 में किया गया था। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है, भारत से बाहर क्रांतिकारी गतिविधियाँ। तो चलिए इसको भी देखते हैं। दोस्तों अभी तक आ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप शेयर करते रहिएगा। शुरू करते हैं इसको, आगे देखते हैं। वर्ष 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा Indian home rule home rule society की स्थापना कहाँ की गई थी? लंदन में। सर्वप्रथम किस महिला ने भारतीय तिरंगा फहराया था? भीकाजी रुस्तमा कामा ने। भारतीय क्रांति की माँ किसे कहा जाता है? भीकाजी रुस्तमा कामा को। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अंतरिम सरकार बनी थी जिसके प्रेसिडेंट राजा महेंद्र प्रताप थे? तो ये अफगानिस्तान में बना था। मार्च 13 मार्च 1940 को लंदन में पंजाब के पूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर डायर को किसने गोली मारकर हत्या की थी? तो सरदार उधम सिंह ने।
श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना कहाँ की थी? लंदन में। कौन सा क्रांतिकारी कर्नल बाइली हत्याकांड से संबंधित है? मदन लाल ढींगरा। वर्ष 1913 में लाला हरदयाल द्वारा गदर आंदोलन का प्रारंभ कहाँ किया गया था? तो ये किया गया था सैन फ्रांसिस्को में। कामागाटू मारू प्रकरण किस देश से संबंधित है? तो ये कनाडा से। इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? रास बिहारी बोस के द्वारा। कुछ विदेशों में भी क्रांतिकारी संगठन बनाए गए थे, तो देखते हैं उन क्रांतिकारी संगठनों के बारे में भी। इंडिया होम रूल सोसाइटी, इसकी स्थापना श्याम जी कृष्ण वर्मा द्वारा 1905 में किया गया। इंडिया डिपेंडेंस लीग तारकनाथ दास द्वारा 1907 में इसकी स्थापना की गई। गदर पार्टी की स्थापना 1913 में लाला हरदयाल, रामचंद्र, इसके बाद में बरकतुल्ला, सोहन सिंह भाकना आदि के द्वारा गदर पार्टी की स्थापना की गई थी। हिंद एसोसिएशन की स्थापना सोहन सिंह भाकना द्वारा 1913 में किया गया। इंडियन इंडिपेंडेंस लीग राजा महेंद्र प्रताप द्वारा 1915 में इसकी स्थापना की गई। आज़ाद हिंद फौज रास बिहारी बोस द्वारा 1942 में और इंडियन इंडिपेंडेंस लीग रास बिहारी बोस द्वारा 1942 में इसकी स्थापना की गई। उत्तरी अमेरिका के भारतीय क्रांतिकारियों ने गुजराती, उर्दू, मराठी, हिंदी आदि भाषाओं के भाषाओं में गदर नामक अखबार का प्रकाशन किया। यहाँ पर क्रांतिकारी आंदोलन से संबंधित व्यक्तियों के बारे में दिया गया है। तो दामोदर चापेकर व बालकृष्ण चापेकर ये किससे संबंधित थे? तो लेफ्टिनेंट एम्स एम्स हर्ट और रैंड की पूना में हत्या का जो मामला था उससे संबंधित थे कौन? तो दामोदर चापेकर और बालकृष्ण चापेकर। इसके बाद में अभिनव भारत की स्थापना 1904 में किसके द्वारा किया गया था? बी डी सावरकर के द्वारा। महाराष्ट्र में मित्र मेला की स्थापना भी बी डी सावरकर द्वारा किया गया था। पुलिन दास ढाका की अनुशीलन समिति के संस्थापक रहे ये, और श्यामजी कृष्ण वर्मा व एम एल ढींगरा इन्होंने लंदन में Indian Home Rule League Society की स्थापना 1905 में की। प्रफुल्ल चंद्र चाकी व खुदीराम बोस मुजफ्फरपुर के न्यायाधीश किंग्सफोर्ड पर बम फेंका, लेकिन वे बच गए। कब फेंका था? 1908 में, और 1908 में ही खुदीराम बोस को फांसी दे दी जाती है।
रास बिहारी बोस व शचीन्द्रनाथ सान्याल दिल्ली में प्रवेश करते हुए लॉर्ड हार्डिंग पर 1912 में इन्होंने बम फेंका था। लाला हरदयाल व सोहन सिंह भाकना सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना 1913 में की और कामा गाटामारू कांड जो है 1914 का इनसे ही संबंधित था। Ram Prasad Bismil Hindustan Republican Association की स्थापना 1925 में, साथ ही साथ ये जो है काकोरी षड्यंत्र से भी संबंधित थे। सूर्य सेन चटगांव षड्यंत्र 1930 के कर्ता धर्ता थे। Chandrashekhar Azad Hindustan Socialist Republican Association 1928 में इसकी स्थापना करी। भगत सिंह सांडर्स की हत्या 1928 में की और केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका उन्नीस सौ उनतीस में। पंजाब नौजवान सभा भारत सभा की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में की इन्होंने। राजगुरु सांडर्स की हत्या में राजगुरु का भी हाथ था। इसके बाद में बटुकेश्वर दत्त केंद्रीय विधानसभा में बम फेंकने में भगत सिंह के साथ साथ में ये बटुकेश्वर दत्त भी शामिल थे। जतिन दास जेल में चौंसठवें दिन भूख हड़ताल से इनकी मृत्यु हुई उन्नीस सौ उनतीस में। उधम सिंह लंदन में सर माइकल ओ डायर की हत्या इन्होंने कर दी थी। तो हमारा जो अगला टॉपिक है बंगाल विभाजन एवं स्वदेशी आंदोलन। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो को शेयर कर रहे होंगे और अगर अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं आगे। बंगाल का विभाजन किस वायसराय के कार्यकाल में हुआ था? तो ये लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में। बंगाल विभाजन की घोषणा कब प्रभावी हुई? तो 16 अक्टूबर 1905 को। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आप इस पर ध्यान दीजिएगा। बॉक्स में दे रखा है 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा हुई, जिसके विरोध में 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ। इसी बैठक में ऐतिहासिक बहिष्कार प्रस्ताव स्वीकृत हुआ था। बंगाल का विभाजन मुख्यतः किस उद्देश्य से किया गया था? बंगाली राष्ट्रवाद की भावना को दुर्बल करने के उद्देश्य से। बंगाल विभाजन 1905, यहाँ पर पश्चिम बंगाल और यहाँ पर पूर्वी बंगाल के बारे में दिया हुआ है। तो पश्चिमी बंगाल में कौन-कौन सा क्षेत्र शामिल था? तो बंगाल, बिहार और उड़ीसा का क्षेत्र जो था वो पश्चिमी बंगाल में शामिल था, जिसमें हिंदू जनसंख्या बहुत ज़्यादा थी। इन क्षेत्रों में पश्चिमी बंगाल जो एरिया था वहाँ पर हिंदू जनसंख्या जो है बहुत ज़्यादा थी। पूर्वी बंगाल की बात करें तो पूर्वी बंगाल प्लस में आसाम का क्षेत्र इसमें शामिल था, जिसमें मुस्लिम जनसंख्या अधिक थी।
नेक्स्ट देखते हैं, वंदे मातरम किस आंदोलन के दौरान भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का प्रेरक गीत बना? तो ये स्वदेशी आंदोलन के दौरान। बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने। अगला है, दिल्ली में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो सैयद हैदर रजा ने। नेक्स्ट है, मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था चिदम्बरम पिल्लई ने। ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार को राष्ट्रीय नीति के रूप में किस वर्ष स्वीकृत किया गया? तो ये किया गया वर्ष 1905 में। ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविनसन किस आंदोलन से जुड़े थे? तो ये थे स्वदेशी आंदोलन से जुड़े हुए। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल में शोक दिवस मनाया गया। रविंद्रनाथ टैगोर के सुझाव पर संपूर्ण बंगाल में इस दिन को राखी दिवस के रूप में भी मनाया गया। तो 16 अक्टूबर 1905 जो है वहाँ पर दो तीन घटनाएँ देखने को मिलती है। बंगाल विभाजन की घोषणा, शोक दिवस के रूप में मनाया जाना और राखी दिवस के रूप में इसको मनाया जाना। अरुंडेल समिति के सुझाव पर वर्ष 1911 में बंगाल का पुनः एकीकरण कर दिया गया तथा दिल्ली भारत की राजधानी बनाई गई। नेक्स्ट देखते हैं, वर्ष 1905 के स्वदेशी आंदोलन को कृषक तथा मुसलमान वर्ग का विशेष समर्थन प्राप्त नहीं हुआ था। इसमें जो है वहाँ के जो लोकल लोग थे वो ज़्यादातर शामिल थे। भारत की प्राचीन कला परंपराओं को पुनर्जीवित करने के लिए एक Indian society of oriental art की स्थापना किसने की थी? तो ये किया था अबींद्रनाथ टैगोर ने। स्वदेशी आंदोलन के प्रारंभ का तत्कालीन कारण क्या था? तो लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन करना। बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सर्वप्रथम कृष्ण कुमार मित्र ने दिया था। वर्ष 1905 में बंगला पत्रिका संजीवनी के संपादक कौन थे? तो ये थे कृष्ण कुमार मित्र। स्वदेशी सांधव बांधव समिति की स्थापना किसने की थी? अश्विनी कुमार दत्त ने। नेक्स्ट है, स्वदेशी आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने अमार सोनार बांग्ला नामक गीत की रचना की, जो आगे चलकर वर्ष 1971 में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान बना। तो बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान जो है अमार सोनार बांग्ला, उसकी रचना किसके द्वारा की गई? तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा।
वर्ष 1905 में कांग्रेस के बनारस अधिवेशन में स्वदेशी आंदोलन का समर्थन किया। इस आंदोलन की अध्यक्षता किसने की थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने। स्वदेशी आंदोलन के दौरान बंगाल केमिकल्स स्वदेशी स्टोर्स की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो प्रफुल्ल चंद्र रॉय के द्वारा। बॉक्स में दिया हुआ है, लॉर्ड कर्जन द्वारा वर्ष 1905 में किया गया बंगाल विभाजन वर्ष 1911 में लॉर्ड हार्डिंग के कार्यकाल में रद्द कर दिया गया। तो 16 अक्टूबर 1905 में जो बंगाल विभाजन किया गया था उसको 1911 में किसके द्वारा रद्द किया गया? तो ये रद्द किया गया लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा। स्वदेशी आंदोलन का आलोचक तथा पूर्व व पाश्चात्य के मध्य एक बेहतर संबंध का समर्थक कौन था? तो ये थे रविंद्रनाथ टैगोर। बंगाल विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? Sir Andrews Fraser. स्वदेशी आंदोलन के प्रचार प्रसार के लिए प्रयोग की गई द बंगाली पत्रिका के संपादक कौन थे? तो वो थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है अगला दोस्तों वो है मुस्लिम लीग एवं मार्ले मिंटो सुधार। दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को के पास ये वीडियो पहुंचनी चाहिए, क्योंकि मेरा जो प्रयास है ये बेकार नहीं जाना चाहिए दोस्तों। चलिए आगे हम देखते हैं। मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ढाका में 1906 में। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? तो आगा खां, नवाब सलीमुल्ला और मोहम्मद अली जिन्ना ने। मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो ये थे आगा खां। वर्ष नौ उन्नीस सौ सात में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये हुआ था कराची में। मुस्लिम लीग ने पृथक निर्वाचक मंडल की मांग किस अधिवेशन में की थी? अमृतसर अधिवेशन में 1908 में। और इसी की वजह से मार्ले मिंटो सुधार 1909 आता है, जिसमें मुस्लिम लीग को पृथक निर्वाचक मंडल प्रदान किया जाता है। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के अधिवेशन की बात करें तो कुछ अधिवेशन जो हैं वो महत्वपूर्ण रहे हैं। तो यहाँ पर अधिवेशन, वर्ष और स्थान है। प्रथम अधिवेशन 1906 में हुआ जो ढाका में हुआ, और द्वितीय अधिवेशन 1907 में कराची में, और तृतीय अधिवेशन 1908 में अमृतसर में संपन्न हुआ था। वर्ष 1908 में किसकी अध्यक्षता में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक शाखा लंदन में स्थापित की गई? तो ये की गई थी अमीर अली के नेतृत्व में। भारत शासन अधिनियम 1919 को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो इसे मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909 के नाम से जाना जाता है।
किस अधिनियम के द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक प्रणाली की व्यवस्था की गई? तो भारत शासन अधिनियम 1909 यानी कि मार्लो मिंटो सुधार के तहत। इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 में प्रकार के प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई। किस प्रकार के प्रतिनिधित्व की? तो ये इसमें किया गया सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई थी। नोट में दिया हुआ है 1909 में सुधार बिल में पृथक निर्वाचन को स्वीकार कर लिया गया। यहीं से द्विराष्ट्र सिद्धांत की अवधारणा का प्रारंभ माना जाता है। याद रखना कि पृथक निर्वाचन क्षेत्र बनाकर हम ऐसे घातक बीज बो रहे हैं जिसकी फसल बहुत कड़वी होगी। यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? वायसराय मिंटो द्वारा। गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में भारतीय सदस्य को नियुक्त करने का प्रावधान किस अधिनियम में किया गया था? तो मार्ले मिंटो सुधार 1909 में। यहाँ पर नीचे दिया हुआ है द्वैध शासन का जनक सौर सर लियोनिल कार्टिस को, जबकि बंगाल में द्वैध शासन का जनक रॉबर्ट क्लाइव को कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ये थे सत्येंद्र नाथ सिन्हा। सत्येंद्र नाथ सिन्हा गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद के पहले भारतीय सदस्य बने। सत्येंद्र नाथ सिन्हा को बिहार और उड़ीसा का गवर्नर बनाया गया। संपूर्ण ब्रिटिश शासन के दौरान इतने ऊंचे पद पर पहुंचने वाले वे एकमात्र भारतीय थे। कांग्रेस के दो गुट के दो गुटों के प्रमुख नेता। अगर यहाँ पर देखा जाए तो कांग्रेस का जो विभाजन है 1907 के अधिवेशन में दो गुटों में बट गया था। कौन कौन सा? उदारवादी और उग्रवादी, गरम दल और नरम दल। जो गरम दल थे वो उग्रवादी थे और नरम जल दल जो थे वो उदारवादी थे। तो उदारवादी नेता कौन कौन से? तो दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, फिरोज शाह मेहता और गोपाल कृष्ण गोखले। ये जो सारे नेता थे ये उदारवादी नेता थे। वहीं अगर हम उग्रवादी नेता की बात करें तो लाल बाल पाल, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल और लाला लाजपत राय, ये जो थे उग्रवादी नेता। साथ ही साथ अरबिंदो घोष भी जो है इसमें शामिल थे। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रार्थना, याचना तथा विरोध की या राजनीति करने का आरोप किसने लगाया? बाल गंगाधर तिलक ने। शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? तो वो लाला लाजपत राय को।
बाल गंगाधर तिलक को अशांति का जनक किसने कहा था? तो वैलेंटाइन सीलो सिरोल ने। वर्ष 1908 में छः वर्ष के कारावास की सजा किस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी को दी गई थी? तो ये बाल गंगाधर तिलक को। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के प्रारंभिक दौर में उग्रवादी विचारधारा का से क्या आशय है? तो इसका आशय संवैधानिक साधनों एवं याचिकाओं के स्थान पर आक्रामक साधनों से स्वशासन प्राप्त करना। महाराष्ट्र में गणपति उत्सव को किसने प्रारंभ किया? बाल गंगाधर तिलक ने। बात करते हैं दिल्ली दरबार की, तो प्रथम दिल्ली दरबार 1877 में लॉर्ड लिटन के काल कार्यकाल में हुआ। द्वितीय दिल्ली दरबार 1903 में लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में और तृतीय दिल्ली दरबार 1911 में लॉर्ड हार्डिंग के कार्यकाल में हुआ। और इसी तृतीय दिल्ली दरबार में दिल्ली को जो है वो राजधानी बनाया गया भारत का। चलिए नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वह है कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन एवं होम रूल लीग। दोस्तों वीडियो को शेयर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ पहुंचाने का प्रयास कीजिए ताकि उनका भी एग्ज़ाम जो है अच्छे से हो सके। तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। वर्ष 1916 में संपन्न लखनऊ समझौता किससे संबंधित है? तो कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के समझौते से। वर्ष 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये किया था अंबिका चरण मजुमदार ने। सूरत अधिवेशन से पृथक हुए उग्रवादी एवं उदारवादियों का पुनः एकीकरण किस अधिवेशन में हुआ? तो ये हुआ लखनऊ अधिवेशन 1916 में। अतिवादियों एवं उदारवादियों का पुनः एकीकरण की प्रक्रिया की प्रमुख शिल्पकार कौन थी? तो वो थी एनी बेसेंट। वर्ष 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य समझौता किसके द्वारा कराया गया था? तो बाल गंगाधर तिलक द्वारा। कांग्रेस के 1916 के लखनऊ अधिवेशन में लिया गया वह निर्णय क्या था जिसके मुख्य दूरगामी परिणाम हुए? तो वो था कांग्रेस द्वारा मुस्लिम लीग की पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग स्वीकार करना। मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत किसने कहा था? सरोजनी नायडू ने। मदन मोहन मालवीय ने कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के मध्य होने वाले समझौते का विरोध किया था।
भारत में होम रूल लीग की अवधारणा किस देश से ली गई? तो ये लिया गया आयरलैंड से। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सा आंदोलन भारत में लोक लोकप्रिय हुआ था? तो ये हुआ था home rule home rule league, home rule आंदोलन। बॉक्स में दे रखा है अप्रैल 1916 में दिल्ली ने पूना यानी महाराष्ट्र से होम रूल आंदोलन आरंभ किया था, जबकि एनी बेसेंट के नेतृत्व में सितंबर 1916 से अडियार मद्रास से होम रूल आंदोलन प्रारंभ किया गया था। एनी बेसेंट ने किस साप्ताहिक पत्रिका के माध्यम से स्वशासन की मांग की थी? तो वो था कॉमनवेल्थ। यहाँ नीचे दे रखा है 2 जनवरी 1916 को लंदन में भारतीय होम रूल लीग की स्थापना की गई। इसके महासचिव डी ग्राम ग्राहम पोल को बनाया गया। नेक्स्ट जो है होम रूल आंदोलन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। होम रूल आयरलैंड का शब्द है। होम रूल का अर्थ होता है स्वशासन और सर्वप्रथम आयरलैंड में होम रूल लीग की स्थापना रेडमंड द्वारा की गई थी। इसके अलावा 1916 ईस्वी को प्रारंभ इस आंदोलन के समय भारत के वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे। अगर हम बात करें होम रूल लीग की तो तिलक का होम रूल जो है अप्रैल 1916 में शुरू हुआ और एनी बेसेंट का होम रूल सितंबर 1916 में शुरू हुआ। तिलक द्वारा जो होम रूल होम रूल चलाया गया वो महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में चलाया गया। वहीं एनी बेसेंट द्वारा जो होम रूल चलाया गया वो मद्रास एवं तमिलनाडु के क्षेत्र में यानी दक्षिणी भारत में चलाया गया। तिलक द्वारा जो होम रूल चलाया गया उसका जो मुख्यालय था बेलगांव कर्नाटक था। इसके अलावा इसकी अगर और विशेषताओं की बात करें तो समिति सीमित इसका स्वरूप था। अध्यक्ष जो थे एन सी केलकर व जोसेफ बैप्टिस्टा थे और उद्देश्य जो था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। और प्रचार माध्यम मराठा और केसरी जो अखबार जो इन्होंने निकाला था पत्रिकाएं, उसके माध्यम से इसका प्रचार किया था। वहीं अगर एनी बेसेंट द्वारा शुरू की गई होम रूल होम रूल की बात करें तो 1916 में शुरू किया गया मद्रास और तमिलनाडु के क्षेत्र में। मुख्यालय जो है अडियार मद्रास को बनाया गया और इसका जो स्वरूप था अखिल भारतीय स्वरूप था, यानी कि पूरे भारत में इसका प्रचार प्रसार हुआ। और इसके जो सचिव बनाए गए जॉर्ज अरुंडेल को बनाया गया और उद्देश्य था स्वशासन की स्थापना करना। प्रचार जो है वो कॉमनवेल्थ व न्यू इंडिया पत्रिका के माध्यम से किया गया।
फेबियन आंदोलन का प्रस्ताव किसने दिया था? एनी बेसेंट ने। तिलक तथा एनी बेसेंट द्वारा बनाए गए होम रूल लीग आंदोलन की शाखाओं को किस वर्ष एक कर दिया गया? वर्ष 1918 में। वर्ष 1915 में अमेरिका में होम रूल लीग का गठन किसके द्वारा किया गया था? लाला लाजपत राय के द्वारा। एनी बेसेंट की होम रूल लीग के साथ George Arundale, CP Ramaswamy Iyer, BP Wadia, Motilal Nehru, Tej Bahadur Sapru, Madan Mohan Malaviya आदि लोग संबंधित थे और इन लोगों के प्रयासों से ही ये जो होम रूल लीग था ये पूरे अखिल भारतीय स्वरूप ग्रहण कर सका। इसके बाद में दोस्तों अगर हम बात करें तो अगला जो हमारा टॉपिक है वो है ट्रेड यूनियन एवं साम्यवादी दल। चलिए इसको देख लेते हैं। वर्ष 1890 में गठित भारत का प्रथम मजदूर संगठन बॉम्बे मिल हैंड हैंड्स की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये किया गया था एन एम लोखंडे द्वारा। वर्ष 1918 में अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा। गांधी जी ने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन से ट्रस्टीशिप का सिद्धांत प्रतिपादित किया। इसके अनुसार पूंजीपति मजदूरों के हितों की रक्षा करने वाला ट्रस्टी होता है, ना कि मालिक। All India Trade Union Congress की स्थापना किस वर्ष की गई? तो ये किया गया 1920 में बम्बई में। All India Trade Union Congress के संस्थापक कौन थे? तो N M Joshi. Lala Lajpat Rai All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष थे। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न All India Trade Union Congress की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? तो ये किया गया जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। मई उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित Indian National Trade Union Congress की प्रथम अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। रूस में कम्युनिस्ट नेट इंटरनेशनल की स्थापना किस वर्ष की गई? मार्च 1919 में। दोस्तों यहाँ पर कुछ प्रमुख कारखाना अधिनियम दिया गया है और इस अधिनियम के साथ साथ में उससे संबंधित गवर्नर जनरल के बारे में भी दिया गया है।
तो कारखाना अधिनियम 1981 लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में, कारखाना अधिनियम 1981 लॉर्ड लैंसडाउन के कार्यकाल में आया। उसके बाद में कारखाना अधिनियम 1911 लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के कार्यकाल में और कारखाना अधिनियम 1922 लॉर्ड रीडिंग के कार्यकाल में, कारखाना अधिनियम 1934 लॉर्ड बिलिंगटन के कार्यकाल में और कारखाना अधिनियम 1944 लॉर्ड बेवेल के कार्यकाल में संपन्न हुआ। भारत में औद्योगिक कार्यशालाओं व बगीचों में श्रम की स्थिति में सुधार हेतु हीटले आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट अगर हम बात करें सन 1927 में भारत में सर्वप्रथम 1 मई को मजदूर दिवस मनाया गया, जो भारत में मजदूरों की बढ़ती हुई राजनीतिक चेतना का सूचक था। नेक्स्ट है कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के सदस्य बनने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? तो वो थे मानवेंद्र नाथ रॉय। एम एन रॉय के सहयोग से ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? 17 अक्टूबर 1920 को। पहली साम्यवादी कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये कानपुर में 26 दिसंबर 1925 को किया गया था। कानपुर षड्यंत्र मुकदमा वर्ष 1924 में ब्रिटिश सरकार द्वारा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध चलाया गया था? तो ये साम्यवादी आंदोलन के द्वारा। वर्ष 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये किया गया था एम एन रॉय के द्वारा। क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना वर्ष 1934 में किसके द्वारा की गई? तो ये किया गया था सौम्येंद्र नाथ टैगोर के द्वारा। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में भारतीय बोल्शेविक पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये किया गया एन दत्त मजुमदार के द्वारा। यहाँ पर ब्रिटिश भारत में गठित महत्वपूर्ण आयोगों की चर्चा की गई है और उससे संबंधित गवर्नर जनरल के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर वर्ष, गवर्नर जनरल और संबंध। फ्रेजर आयोग जो है 1902 में गठित किया गया और ये किसके कार्यकाल में? तो लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में। और इसका संबंध किससे था? तो इसका संबंध पुलिस सुधार से था। यानी कि जो फ्रेजर आयोग आया था वो पुलिस व्यवस्था में सुधार करने के लिए लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में 1902 में लाया गया था। इसके अलावा हंटर आयोग 1919 में आया और लॉर्ड चेम्सफोर्ड के कार्यकाल में ये आया था और पंजाब में अशांति की व्यवस्था को नियंत्रित करने के उद्देश्य से हंटर आयोग का गठन किया गया था। बटलर आयोग लॉर्ड इरविन के कार्यकाल में भारतीय रियायतों के संबंध में, रियासतों के संबंध में ये आयोग का गठन किया गया था। लीन थी, लीन लिथगो आयोग, लीन लिथगो आयोग जो है लॉर्ड डर्विन के आय, लॉर्ड इरविन के शासनकाल में 1928 में आया और इसमें जो है भूमि सुधार से संबंधित चीज़ों पर बल दिया गया। मैक्सवेल ब्लूमफील्ड आयोग 1928 में आया, किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड इरविन के काल में। लॉर्ड इरविन के काल में दोस्तों चार जो है वो आयोग का गठन किया जाता है, जिसमें पहला है बटलर आयोग, लिन थी, लिन थी, लिन लिथगो आयोग, मैक्सवेल ब्लूमफील्ड आयोग और उसके बाद में है हिटले आयोग। और इनका जो संबंध था मैक्सवेल ब्लूमफील्ड आयोग का जो संबंध था वो बारदोली में लगान वृद्धि की जांच करने के उद्देश्य से इसका गठन किया गया था। हिटले आयोग का गठन जो है वो श्रम से संबंधित था। सप्रू आयोग ये बेरोजगारी से संबंधित था, 1935 में लाया गया और लॉर्ड विलिंगटन के शासनकाल में ये आया था। इसके अलावा क्लाइड आयोग 1940 में आया गया था, लाया गया था और ये लीन लिथ लिन लिथगो के शासनकाल में आया और तेभागा आंदोलन के संदर्भ में ये आया था। ठीक है, तो चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं महात्मा गांधी एवं उनके प्रारंभिक आंदोलन। दोस्तों महात्मा गांधी से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, तो उनके बारे में हम डिटेल में थोड़ा सा यहाँ पर देखते हैं। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का एक परिचय देख लेते हैं। सबसे पहले नाम जो है उनका मोहनदास करमचंद गांधी है। पिता का नाम करमचंद गांधी, माता का नाम पुतलीबाई। इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ। मृत्यु 30 जनवरी 1948 को नाथूराम द्वारा गोली मारकर इनकी हत्या कर दी गई। जन्म स्थान जो था इनका पोरबंदर गुजरात में इनका जन्म हुआ था। विवाह जो है अठारह सौ तिरासी ईस्वी में कस्तूरबा गांधी से हुआ था। पुत्र इनके चार थे, हरिलाल, मणिलाल, देवदास और रामदास। राजनीतिक गुरु की बात करा जाए तो गोपाल कृष्ण गोखले जो हैं इनके राजनीतिक गुरु थे। इनके प्रमुख शिष्यों की बात करें तो इंग्लैंड में जन्मी मीराबेन महात्मा गांधी द्वारा प्रदत्त नाम है। इनका वास्तविक जो नाम था ये मैडलिन स्लेड था। ये जो है इनकी प्रमुख शिष्य थी। कानून की पढ़ाई के लिए इंग्लैंड में प्रथम प्रस्थान जो है इन्होंने किया 1888 में। इसके बाद में कानून बैरिस्टर की डिग्री जो है उन्नीस सौ इक्यानवे में प्राप्त करी और अब्दुल्ला के मुकदमे के लिए दक्षिण भारत, दक्षिण अफ्रीका अठारह सौ तिरानवे में गए।
दक्षिण अफ्रीका में जब अठारह सौ तिरानवे में ये पहुंचते हैं, अब्दुल्ला जो है एक व्यापारी थे और इन व्यापारी के बुलावे के, बुलावा के आने के बाद जो महात्मा गांधी थे वो दक्षिण अफ्रीका जाते हैं अठारह सौ तिरानवे में और उसके बाद में अठारह सौ चौरानवे में दक्षिण अफ्रीका में ही नटाल कांग्रेस की स्थापना करते हैं। इसके अलावा दक्षिण अफ्रीका में जूलू व बोअर पदक 1899 में इन्होंने लिया और कैसर हिंद की उपाधि 9 जनवरी 1915 में उन्हें दी गई। कांग्रेस अधिवेशन में प्रथम बार शामिल हुए ये 1901 में कलकत्ता अधिवेशन में। डरबन दक्षिण अफ्रीका में फिनिक्स आश्रम की स्थापना 1904 में गांधी जी द्वारा किया गया। सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग जो है गांधी जी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में 1906 में किया गया था। इसके अलावा और देखा जाए अगर गांधी जी के बारे में तो जीवन जीवन में पहली बार जेल का अनुभव जो है 1908 में हुआ। टोल्स्टॉय फॉर्म की स्थापना 1910 में जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में किया। महात्मा गांधी की दक्षिण अफ्रीका में सक्रियता 21 वर्ष रही। महात्मा गांधी का भारत आगमन 9 जनवरी 1915 है। इसी वजह से 9 जनवरी को हर वर्ष भारत में प्रवासी दिवस मनाया जाता है। साबरमती आश्रम की स्थापना भारत लौटते ही 1915 में किया गया। कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता केवल एक कांग्रेस कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी 1924 में बेलगाम यानी जो कर्नाटक में हुआ था उसमें। इनकी आत्मकथा एक मेरे सत, सत्य के साथ मेरा प्रयोग जो 1925 में इन्होंने लिखा था। इनका जो सिद्धांत है अहिंसा एवं सत्य। अखिल भारतीय खादी बोर्ड की स्थापना 1923 ईस्वी में की गई। अखिल भारतीय चरखा संघ की स्थापना 1925 में की गई। इनकी प्रमुख पुस्तकों की अगर बात की जाए तो सत्य के साथ मेरा प्रयोग इनकी आत्मकथा है। इंडिया ऑफ my dreams, अनास अनासक्त योग, हिंद स्वराज 1909 में लिखा गया। जब वो दक्षिण अफ्रीका से भारत लौट रहे थे उसी टाइम पर इन्होंने हिंद स्वराज नामक रचना इन्होंने लिखी थी। गीता माता, सप्त महाव्रत, गांधी जी का वास्तविक दर्शन व पश्चिमी सभ्यता का विरोध इसी में किया गया है। इसके अलावा सुनो विद्यार्थियों नामक इन्होंने पुस्तकें भी लिखी हैं। प्रमुख अगर समाचार पत्रों की बात करें दोस्तों तो इनमें जो है द ग्रीन पैम्पलेट जो अठारह सौ छियानवे में चलाया गया। इसके बाद में इंडियन ओपिनियन दक्षिण अफ्रीका में चलाया गया, यंग इंडिया 1919 में और हरिजन 1932 में प्रकाशित किया गया। इसके बाद में अगर हम बात करें महात्मा गांधी की प्रमुख उपाधियों की तो महात्मा गांधी को बहुत सारी उपाधियों से सुशोभित किया गया था।
तो उपाधि जो है और यहाँ पर जो है संबोधनकर्ता या समय, तो केसर ए हिंद की उपाधि प्रथम विश्व युद्ध के समय इनको प्रदान किया गया था। भर्ती करने वाला सर्जेंट भी गांधी जी को कहा गया प्रथम विश्व युद्ध के दौरान। भंगी शिरोमणि दक्षिण अफ्रीका के प्रवास के दौरान बोला गया इनको। और कुली बैरिस्टर दक्षिण अफ्रीका के अंग्रेज मजिस्ट्रेट द्वारा इनको कुली बैरिस्टर की उपाधि दी गई। करमबीर दक्षिण अफ्रीका के सहयोगी द्वारा दिया गया। सेवाग्राम का संत आश्रम के अतिथियों द्वारा इन्हें प्रदान किया गया। आधुनिक युग के अजात शत्रु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा इनको ये उपाधि दी गई। साथ ही साथ मलंग बाबा कवालियों द्वारा इनको मलंग बाबा के नाम से बुलाया गया। बापू सी एफ एंड्रयूज एवं जवाहरलाल नेहरू द्वारा इनको बापू की उपाधि दी गई। देशद्रोही फकीर विंस्टन चर्चिल द्वारा इनको देशद्रोही फकीर की उपाधि दी गई। भिखारियों का राजा पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा भिखारियों का राजा इन्हें कहा गया। राष्ट्रपिता की उपाधि जो है वो सुभाष चंद्र बोस द्वारा दिया गया। अर्धनग्न फकीर विंस्टन चर्चिल द्वारा ये उपाधि दी गई थी। वन मैन बाउंड्री फोर्स ये लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा दिया गया और महात्मा रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा ये उपाधि दी गई थी। वायकॉम सत्याग्रह 1924-25 अस्पृश्यता की कुप्रथा के विरुद्ध त्रावणकोर केरल में चलाया गया था। यानी कि वायकॉम जो सत्याग्रह है 1924-25 में कहाँ चलाया गया? केरल में। किसके, किस लिए? तो ये अस्पृश्यता का विरोध करने के लिए। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है दोस्तों, आज का लास्ट टॉपिक है, देखते हैं महात्मा गांधी किस वर्ष दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस लौटे थे? तो ये 1915 में। <clears throat> किसने महात्मा गांधी को सर्वप्रथम महात्मा के तौर पर संबोधित किया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के घनिष्ठ अंग्रेज मित्र कौन थे? तो ये थे रेवरेंड चार, चार्ली एंड्रयूज, जिन्हें दीनबंधु के नाम से भी जाना जाता है। फिनिक्स फॉर्म कहाँ स्थापित किया गया? डरबन, दक्षिण अफ्रीका में। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो ये गोपाल कृष्ण गोखले। भारत में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी द्वारा अहमदाबाद में साबरमती के किनारे एक आश्रम बनाया गया, जिसे साबरमती आश्रम या फिर सत्याग्रह आश्रम के नाम से भी जाना जाता है। महात्मा जी ने, गांधी जी ने गांधी जी की दृष्टि में हिंसा का, अहिंसा का क्या अर्थ है? तो उनका अर्थ था सत्य की प्राप्ति का मार्ग। अहिंसा का क्या अर्थ था? तो सत्य की प्राप्ति का मार्ग ही अहिंसा है। भारतीय कपड़ा व्यापारी, बैंकर, कांग्रेसी तथा महात्मा गांधी के का निकट सहयोगी ये विशेष किसका परिचय देते हैं? तो जमनलाल बजाज का। महात्मा गांधी व सत्याग्रह। महात्मा गांधी दोस्तों कई सारे सत्याग्रहों से संबंधित थे, जुड़े हुए थे, इसी वजह से इनका जो इम्पोर्टेंट पार्ट है सत्याग्रह वाला। चंपारण सत्याग्रह 1917 में यह प्रथम वास्तविक किसान सत्याग्रह था, जिसमें किसानों से जो है ज़मीन के तीन भाग, एक बीस कट्ठे ज़मीन में से तीन कट्ठे ज़मीन पर नील की खेती करने के लिए विवश किया जाता था और इसी के विरोध करने के लिए रामचंद्र शुक्ल ने जो है उनको राजकुमार शुक्ल ने, सॉरी, राजकुमार शुक्ल ने जो बिहार के रहने वाले थे, उन्होंने गांधी जी को बिहार में आमंत्रित किया और इसका विरोध किया। तो तीन बटा बीस भाग का पर अनिवार्य नील की खेती के विरुद्ध सत्याग्रह, जिसे तीन कट्ठिया पद्धति भी कहते हैं। अहमदाबाद मजदूर आंदोलन, ये 1918 में हुआ, महात्मा गांधी द्वारा भारत में प्रथम भूख हड़ताल किया गया। खेड़ा सत्याग्रह 1948 में प्रथम किसान सत, प्रथम पूर्ण किसान सत्याग्रह था। खिलाफत आंदोलन 1919 में सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन की अभिव्यक्ति थी। असहयोग आंदोलन 1920 में प्रथम जन आंदोलन की अभिव्यक्ति। सविनय सविनय अवज्ञा आंदोलन दांडी मार्च 1930 में, जिसे नमक सत्याग्रह के नाम से भी जानते हैं। व्यक्तिगत सत्याग्रह 1940 में, उपनाम दिल्ली चलो आंदोलन। लास्ट जो इनका सबसे महत्वपूर्ण सत्याग्रह था वो था भारत छोड़ो आंदोलन व अगस्त क्रांति 1942 की। गांधी जी का करो या मरो का नारा इसमें गांधी जी ने दिया था। पुणे की येरवदा में स्थित आग आगा खां पैलेस को सुल्तान मोहम्मद शाह आगा खां द्वितीय ने अठारह सौ बानवे में बनवाया था। इसके अलावा गांधी जी द्वारा जो है कई सारे आश्रम की भी स्थापना की गई, तो उसके बारे में भी देख लेते हैं। फिनिक्स फॉर्म, इसकी स्थापना डरबन में की गई 1904 में। टॉलस्टॉय फार्म जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में 1910 में। साबरमती आश्रम साबरमती नदी के तट पर और अहमदाबाद में किया गया 1915 में।
सत्याग्रह आश्रम कोचरब अहमदाबाद में इसकी स्थापना की गई 1915 में। अनाशक्ति आश्रम कौसानी उत्तराखंड में इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में की गई और सेवाग्राम आश्रम वार्धा महाराष्ट्र में 1936 में इसकी स्थापना की गई। भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान सबसे पहले सत्याग्रह किसने किया था? महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में सर्वप्रथम सम्मिलित कब हुए थे? तो ये कलकत्ता अधिवेशन 1901 में। किसने कहा था विदेशी वस्त्रों की बर्बादी ही उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है? महात्मा गांधी ने। वर्ष 1915 में दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने वर्ष 1917 में चंपारण के किसानों के शोषण के विरुद्ध अपना पहला सफल सत्याग्रह प्रारंभ किया था। तो दोस्तों, जब पश्चिम सॉरी दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी वापस लौटते हैं तो उनका जो पहला सफल सत्याग्रह था वो था चंपारण सत्याग्रह। दक्षिण अफ्रीका में रहते हुए महात्मा गांधी ने किस पत्रिका का प्रकाशन किया? तो Indian Opinion. Unto the Last नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो ये जॉन रस्किन। और जॉन रस्किन की ये जो पुस्तक थी अनटू द लास्ट, इससे महात्मा गांधी बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर किसने संबोधित किया था? तो ये किया था सुभाष चंद्र बोस ने। गांधी के नाम से पहले महात्मा शब्द किस आंदोलन के बाद जोड़ा गया? चंपारण सत्याग्रह के पश्चात। गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? जवाहरलाल नेहरू ने। महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह में बिहार के किसान राजकुमार शुक्ल भी शामिल थे। इन्होंने चंपारण के किसानों की समस्या का समाधान हेतु गांधी जी को बिहार आमंत्रित किया था। महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह का विरोध किसने किया था? एन जी रंगा ने। तो दोस्तों, आज हम मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और अगला जो पार्ट आएगा उस पार्ट में modern history जो है वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। तो तीन पार्ट में modern history की आपकी पूरी तैयारी कंप्लीट हो जाएगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।